हेलो गाइस, आप सभी लोगों का स्वागत है फिर से एक बार मेरे channel life of Shivani Mitra पे। तो अभी मैं हूँ किचन में और सुबह का टाइम है, मैं बना रही हूँ ब्रेकफास्ट। ब्रेकफास्ट में मैं बनाऊँगी uttapam और लौकी के बड़े। तो मैं आप लोगों के साथ रेसिपी शेयर करूँगी। तो यहाँ पर सबसे पहले uttapam बनाने के लिए मैंने एक बड़ा कटोरी सूजी लिया है। फिर मैं सूजी में एक कटोरी दही मिला लूँगी और सूजी और दही को अच्छे से मिला लूँगी और इसमें मैं थोड़ा-थोड़ा करके पानी मिला लूँगी और इसका एक बैटर तैयार कर लूँगी। तो यहाँ पर मैं पानी के साथ भी इसको मिला लूँगी और इसमें मैं स्वाद अनुसार थोड़ा सा नमक डाल दूँगी और इसको फिर से मिला लूँगी। तो यहाँ पर बैटर की कंसिस्टेंसी कुछ ऐसी रखनी है और फिर मैं इसको आधे घंटे के लिए ढक के रख दूँगी। तो आधे घंटे बाद देखिए सूजी का बैटर थोड़ा सा थिक हो गया है। तो यहाँ पर आप लोग चाहे तो पानी मिला सकते हैं, मैं यहाँ पर थोड़ा सा पानी और मिला लूँगी। और यहाँ पे देखिए सूजी एकदम सॉफ्ट हो गया है। तो अब ये बैटर uttapam बनाने के लिए तैयार है। और यहाँ पर मैंने लिया है बारीक कटा हुआ प्याज, बारीक कटा हुआ टमाटर और बारीक कटा हुआ हरी मिर्ची। आप लोग चाहे तो यहाँ पर हरा धनिया भी यूज़ कर सकते हैं, पर मेरे पास था नहीं तो मैंने यहाँ पर हरा धनिया नहीं डाला। तो देखिए यहाँ पर पैन गरम हो गया है और मैं पैन पर थोड़ा सा ऑयल लगा लूँगी। तो पैन पर ऑयल लग गया है और अब मैं एक एक करके सारे uttapam बना लूँगी। तो देखिए यहाँ पर बैटर मैंने डाल दिया है और बैटर को मैं थोड़ा सा फैलाकर गोलाकार बना लूँगी और फिर इसके ऊपर से मैं बारीक कटा हुआ प्याज और हरी मिर्ची, टमाटर डाल दूँगी और साइड से थोड़ा सा मैं ऑयल और डाल दूँगी और इसको मैं करछी से थोड़ा-थोड़ा करके प्रेस कर लूँगी। फिर देखिए यहाँ पर मैं इसको पलट दूँगी। Uttapam को मैं दूसरे साइड से भी सेक लूँगी। और देखिए यहाँ पर एक uttapam बनके तैयार है और सेम प्रोसेस से मैं सारे uttapam बना लूँगी।
पर uttapam बन गया है और अब मैं बनाऊंगी लौकी के बड़े। तो उसको बनाने के लिए मैंने यहाँ पर एक लौकी को अच्छे से धो के छील के कद्दूकस कर लिया है और, और फिर लौकी का सारा पानी निकाल के मैंने इसके अंदर दो बड़े चम्मच बेसन, स्वाद अनुसार नमक, स्वाद अनुसार लाल मिर्ची पाउडर डाल के इसको अच्छे से मिला लिया है। अब मैं लौकी के बड़े बनाऊंगी। तो यहाँ पर मैंने पैन पर तेल गरम होने के लिए रख दिया था और मैं एक एक करके ऐसे बड़े बना लूँगी। लौकी के बड़े बनके तैयार है। और फिर मैं यहाँ पर आई हूँ बगीचे में घूमने। तो देखिए यहाँ पर ये मेरी मम्मी, मौसी, मैं, हम सब लोग आम तोड़ रहे हैं पेड़ से। तो देखिए यहाँ पर पेड़ से हम लोगों ने सारे आम तोड़ लिए हैं। अब इस सारे आमों को हम लोग पकाने के लिए रख देंगे।
तो अभी मैं आई हूँ बगीचे में और यहाँ पे देखिए कितना हरियाली है, तो कितना अच्छा लग रहा है यहाँ पे। और मैंने सोचा कि आप लोगों के साथ भी शेयर कर देती हूँ, इसलिए मैंने थोड़ा सा आप लोगों को भी दिखा दिया है। और अभी मैं जाऊँगी किचन में जूस बनाने के लिए, क्योंकि अभी शाम हो गई है तो थोड़ा सा जूस पी लेती हूँ तो अच्छा लगेगा। तो चलिए मैं जूस बनाऊँगी।
तो यहाँ पर मैं आ गई हूँ जूस बनाने के लिए किचन में और यहाँ पर मैंने एक बेल लिया है। अब मैं बेल को तोड़ लूँगी। तो देखिए यहाँ पर मैंने बेल को तोड़ लिया है। अब मैं एक बर्तन में इसके अंदर का सब कुछ निकाल लूँगी।
तो यहाँ पर मैंने बेल के अंदर का सब निकाल लिया है। अब मैं इसके अंदर दो बड़े गिलास पानी डाल लूँगी और इसको हाथों से अच्छे से मिला लूँगी और इसके अंदर का जो वेस्टेज निकलता है उसको मैं बाहर निकालते जाऊँगी। तो मैंने इसके अंदर का सारा वेस्टेज निकाल लिया है और ये देखिए अब ये जूस बन के तैयार है। अब मैं इसको दूसरे बर्तन में निकाल लूँगी।
अब मैं जूस के अंदर एक डेढ़ चम्मच शक्कर डाल दूँगी। आप लोग चाहे तो अपने स्वाद अनुसार डाल सकते हैं। ये बेल बहुत मीठा है, इसलिए मैं ज़्यादा शक्कर नहीं डाल रही हूँ। और फिर मैं जूस को शक्कर के साथ घोल लूँगी और इसके अंदर मैं थोड़ा सा स्वाद अनुसार नमक डाल लूँगी और जूस को अच्छे से घोल लूँगी। तो देखिए यहाँ पर जूस बन के तैयार है। अब मैं इसको गिलास में निकाल लूँगी। फिर मैं जूस के अंदर बर्फ़ डाल दूँगी। तो देखिए यहाँ पर जूस बनके तैयार है।
तो आज के लिए बस इतना ही। आप लोगों को अगर ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और फिर मिलूँगी नेक्स्ट ब्लॉग पे। तब तक के लिए बाय बाय।